Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है 28 नवंबर का और दिन है मंगलवार का। सुबह सुबह का टाइम है। सुबह से ही मेरी वीडियो की जो है शुरुआत हुई है और इस टाइम पे अभी लगभग साढ़े छः बज रहे होंगे और यहाँ पर मैं लगी हूँ बच्चों का टिफ़िन बनाने के लिए। तो पत्ता गोभी की सब्ज़ी आज मैंने कट की है और आजकल ना सब्जियाँ मैं सुबह जब उठती हूँ तभी कट करती हूँ। पहले क्या होता था कि पहले मैं रात में काट करके रख लेती थी सब्ज़ी, जिसके लिए बहुत सारे कमेंट भी आ रहे थे कि दी आप रात में सब्ज़ी मत काट के रखा करो, मतलब नहीं काटना चाहिए। तो अभी ना क्या है, थोड़ा सा टाइम रहता है, इसलिए मैं सुबह सुबह ताज़ी सब ताज़ी ताज़ी सब्ज़ी जो है वो कट कर लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने सब्ज़ी रख दी है पकने के लिए और जब तक हमारे जो किचन के छोटे मोटे काम है ना वो होते रहेंगे। तो ये जो बर्तन है ये रात के धुले बर्तन है, तो सब्ज़ी मेरी जब तक पक रही है तब तक मैं बर्तनों को सेट कर दूँगी। और बच्चे भी अपना अभी इस टाइम पे नहा रहे थे और ये सारे काम करके फिर अपना जो है बच्चों को टिफ़िन वगैरह मैंने दे दिया है। बच्चे चले गए हैं इस टाइम पे और अभी लगभग साढ़े आठ बजे हैं। हस्बैंड भी चले गए थे ऑफिस। इस टाइम पे मैं लग गई हूँ सिलाई करने के लिए। तो ये सिलाई का काम ना काफ़ी टाइम से पेंडिंग था, मतलब छोटे मोटे कपड़े जो होते हैं ना हमारे, ये वैसे कपड़े हैं जिनकी सिलाई खुल जाती है, जो रेगुलर के कपड़े होते हैं सभी के। कुछ तो पिलो कवर्स ऐसी थी जिनकी सिलाई ना एकदम से उधड़ गई थी। अब वो इस चक्कर में होता है ना कि जैसे बच्चे मेरे ना जब झगड़ा करते हैं दोनों तो फिर खींचातानी में ऐसे हो जाता है, मतलब फट जाती है वो सिलाई जो है खुल जाती है। तो बस यही सारी चीज़ें थी जो रखी हुई थी, मैं आजकल आजकल कर रही थी। तो काफ़ी दिन हो गया था यही आजकल करते करते। तो मैंने सोचा कि अभी मैं सारा काम ख़त्म कर लूँगी फिर करूँगी। और यही करते करते ना फिर टाइम ऐसे निकल जाता है कि पता ही नहीं चलता। तो मैंने सोचा कि अभी जब बच्चे गए हैं तो मैं अभी खाली हो गई थी इस टाइम पे, मतलब फ्री हो गई थी। आ, वैसे अभी काम कुछ भी नहीं हुआ था, तो मैंने सोचा कि ना अभी मैं सिलाई वाला काम जो है वो ख़त्म कर लेती हूँ। तो बस यहीं पर मैं बैठ गई हूँ सारे कपड़े लेके, जितने भी जिनकी सिलाई निकली हुई थी ना वो सारे लेकर के, और बैठ गई हूँ इनको सिलने के लिए। तो क्या है ना कि कल मैं जब बेडशीट चेंज की थी तो उसमें पिलो कवर नहीं डाली थी। जैसे ही मैं पिलो कवर डालने के लिए लेके गई ना तो देखी तो वो काफ़ी ज़्यादा उसका सिलाई खुली हुई थी, तो वही मैं रख दी थी कि मैं इसको कल कर लूँगी। तो यहाँ पर मेरी जो सिलाई का काम है वो लगभग हो गया है, थोड़ा इस पर टाइम लगा था, तो बस हो ही चुका है ये सारा काम भी। और अब आपको मैं दिखाती हूँ सुबह सुबह मेरे घर की जो हालत है वो क्या हो रखी है।
और आज भी मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। कल मैंने बताया था ना, मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत बादल हो रखे हैं। लेकिन आज जब मैं सुबह उठ के देखी ना तो हल्की हल्की सी बारिश हुई थी शायद रात में, तो बारिश का असर है, इसलिए आज भी बहुत ज़्यादा ठंडी है। तो घर का हाल मैं दिखा रही हूँ, बरामदे में आप देख सकते हैं कल जो मैंने सारे कपड़े धुले थे ना, वो बिल्कुल भी नहीं सूखे थे, तो यहीं पे सारे डले हुए हैं। और दोनों रूम कहना चाहिए पूरा घर ना बिखरा हुआ है, ऐसे ही पड़ा हुआ है। किचन, दोनों दोनों रूम और ये जो बरामदा है ये पूरा मतलब फैला पड़ा है। और इस टाइम पे ठंड आ गई है ना, तो ठंड में जैसे कपड़े भी काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। बच्चों के स्कूल और घर की यूनिफॉर्म वगैरह और जैसे स्वेटर्स वगैरह होते हैं ठंडी के कपड़े ना, तो काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं कपड़े घर में। और अगर जिस दिन कपड़े धुल लेते हैं और सूखा नहीं है ना, तो उस दिन और भी ज़्यादा मतलब पूरे घर में फैले हुए होते हैं। तो आजकल का काम जो सबसे ज़्यादा है वो कपड़ों का ही दिख रहा है। तो चलिए अब मैं इसको साफ़ करूँगी, समेटूँगी और जब तक मैं इसको ठीक नहीं कर लूँगी ना तो मुझे चैन बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। तो फटाफट से मैं लग गई हूँ, ये पूरा बिखरा हुआ जो फैला हुआ सा सामान है ना, सबको समेटने के लिए लग गई हूँ। तो शुरुआत मैंने एक साइड से की है, एक किनारे से की है। तो पहले तो जो गीले टॉवल्स थे ना, जो अभी बच्चे यहीं पर दरवाजे में टंगा के चले गए थे ना, इनको मैं बाहर डाल दूँगी। तो ये हल्के कपड़े हैं ना, धूप तो नहीं है बाहर, लेकिन फिर भी जैसे हल्की फुल्की सी हवा चलती है ना, तो वो सूख जाएंगे। और इसके बाद मैंने एक साइड से शुरुआत की है। अच्छा, जब भी घर में सफाई करना हो ना, बहुत ज़्यादा चीज़ें फैली हुई होती हैं, तो जब भी चीज़ें समझ में नहीं आए ना, तो आप एक साइड से शुरू करो। और जब भी आप एक साइड से अपने घर की साफ़ सफाई करना शुरू करोगे ना, तो बहुत ज़्यादा माथा पच्ची नहीं होगा, मतलब बहुत ज़्यादा आपका दिमाग जो है वो ख़राब नहीं होगा। और यहाँ पे मैंने भी सोफ़े से शुरुआत की, मतलब मैं बालकनी में गई और वहाँ से ही जितनी चीज़ें मुझे दिखी वहीं से मैंने साफ़ करना स्टार्ट कर दिया। तो सभी चीज़ों को अरेंज किया मैंने। और ये जो ब्लैंकेट है ना, ये बच्चे दोपहर में यहाँ पर जैसे टीवी देखते हैं और फिर यहीं पर सो जाते हैं टीवी देखते देखते स्कूल से आने के बाद। तो ये ब्लैंकेट यहीं पर रखा हुआ था, तो मैं इसको रख दूँगी अंदर वाले रूम में और यहाँ पर पूरा ये जो बेड है इसको खाली कर दूँगी। तो जो चीज़ें जहाँ की है ना वो वहीं अच्छी लगती है। यहाँ पर मैं खाली ही रखती हूँ, कुछ भी यहाँ पे सामान नहीं रखती, क्योंकि कभी कोई अगर आ भी जाते हैं ना तो फिर मैं ले आकर के रख दूँगी, लेकिन पहले से मैं यहाँ पे कोई भी ब्लैंकेट वगैरह नहीं रखती हूँ। ये वाला बेड मेरा खाली ही रहता है। इसके बाद ये ना बरामदे में आ जाते हैं। तो ये कल के सारे कपड़े हैं, जैसे के तैसे हैं, मतलब इनका बहुत थोड़ा-थोड़ा ही पानी सूखा है, जैसे के तैसे वैसे ही गीले ही रखे रह गए हैं ये।
तो आज भी मुझे नहीं लगता कि सूखने वाले हैं। बस यही है कि मैं इनको थोड़ा सा अरेंज कर दूँ, जो इधर उधर मतलब अच्छे तरीके से नहीं रखे हुए थे तो मैं इनको सही तरीके से रखूँगी। तो ये जो बेडशीट है, पहले मैं बेडशीट को फैला दी थी यहीं पे, और इसके बाद इस पे जितने भी वुलन्स हैं, जितने भी ये बच्चों के और मेरे स्वेटर्स वगैरह हैं, इन सबको मैं यहीं पे लगा दूँगी। तो बस ये सूखता रहेगा और नहीं भी सूखेगा तो फिर कल का जो दिन आएगा ना, कल देखा जाएगा। तो चलिए, बरामदे को भी मैंने ठीक कर दिया है और अब आ जाते हैं बेडरूम में। तो शुरुआत मैंने बाहर से की है, सबसे पहले बाहर वाला रूम, फिर बरामदा पड़ता है हमारा, तो वहाँ का सामान, और इसके बाद फिर पड़ता है मेरा जो बेडरूम है वो। तो यहाँ की सफाई जो है मैं कर लूँगी। यहाँ बहुत ज़्यादा सामान नहीं है क्योंकि बच्चे जो है ना वो बाहर वाले रूम में आजकल रेडी होते हैं स्कूल जाने के लिए, तो इसलिए जितना भी सामान रहता है वो बाहर ही रखा हुआ होता है। तो बस यहाँ पे ब्लैंकेट्स थे जिनको मैं सही से लगा दी हूँ और फिर सफाई कर लेती हूँ बच्चों के स्टडी टेबल की। तो स्टडी टेबल जो आप देख रहे हैं ना, ये आज पूरा अच्छे से खाली हो गया है। मतलब मैं बच्चों को बोल के रखी थी कि आज मैं इसकी सफाई करूँगी, तो यहाँ का अपना जो भी सामान है ना वो हटा लेना, वरना कुछ भी इधर उधर हो जाएगा तो फिर मुझे बोलते हैं बच्चे। तो यहाँ ना पूरा खाली ही था, कुछ भी नहीं था। और मैं लग गई हूँ इसको कॉलिन से साफ़ करने के लिए। इसमें ये जो प्लास्टिक सीट बिछी हुई है ना, ये मैं निकाल करके तो नहीं साफ़ करती हूँ, बस ऐसे ही कॉलिन से ही इसको साफ़ कर देती हूँ। और ये काफ़ी टाइम से मैंने इस पर कॉलिन नहीं लगाया था, इस वजह से मुझे ना बहुत गंदा लग रहा था, बीच बीच में कहीं कहीं काफ़ी ज़्यादा गंदगी लग गई थी। तो चलिए, और ये जो टेबल कैलेंडर है ना, ये अन्या मेरी बनाई हुई है अपने हाथ से ही। और ये ना थोड़ा सा भी अगर इधर उधर हो जाता है तो बहुत गुस्सा करने लगती है। तो वही मैं यहाँ पे सफाई कर रही थी ना, तो वो बिखर गया था। तो मैं ढूँढने लगी कि भाई नवंबर कहाँ चला गया, तो उसमें डेट डली हुई है, आप देख ही रहे होंगे ट्वेंटी एट नवंबर है। तो ढूंढ करके फिर और मैं उसको सेट करी हूँ जैसे पहले से था वैसे ही, ताकि अन्या मुझे डांटे नहीं, वरना बहुत ज़्यादा मुझे फिर डांट पड़ने वाली थी। और फिर मैं आ गई हूँ किचन में, तो यहाँ पर ना जो सब्ज़ी बची थी तो इसको मैं रख दूँगी अलग से बर्तन में। और सब्ज़ी आज थोड़ी ज़्यादा ही बच गई थी क्योंकि पत्ता गोभी ना थोड़ा ज़्यादा हो जाता है तो सब्ज़ी ज़्यादा बच गई थी। तो बस खाली करके मैंने सारे बर्तन को बाहर निकाल दिया है। और इसके बाद यहाँ पर किचन प्लेटफॉर्म को और इसको गैस चूल्हे को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो अब हो गई है मेरे किचन की cleaning. लगभग सारा घर जो है साफ़ हो चुका है। और ये रह गया था मशीन, जो कि कल मैं कपड़े धुली थी ना, तो लास्ट में मैं एक पुरानी बेडशीट डाली थी जिस पे मैं गेहूँ सुखाई थी ना, वो वाली बेडशीट काफ़ी ज़्यादा गंदी थी, तो उसी को मैं डाल दी थी इसमें धुलने के लिए। लेकिन ना फिर निकालने का टाइम ही नहीं मिला, तो मैं इसको ऐसे ही छोड़ दी थी। तो बस इसी ब्लैंकेट, सॉरी ब्लैंकेट को नहीं, बेडशीट को निकालूंगी और इसके बाद ये जो मशीन है इसकी सफाई कर देंगे।
तो बस यही छोटे मोटे काम थे जो मेरे रह गए थे। और घर ना जब तक साफ़ ना करो तब तक चैन नहीं पड़ता है, मतलब अंदर से ना अजीब सी बेचैनी सी होती है कि पता नहीं क्या सा हो गया है, इतना ज़्यादा घर फैला पड़ा हुआ है। तो लगता है ना थोड़े जल्दी से साफ़ कर लें, टाइम से सारा काम हो जाए। तो मैं भी जैसे ही बच्चे गए ना वैसे ही लग गई थी अपने सारे काम में। तो सारा काम जो है टाइम से ही हो गया है, बहुत ज़्यादा देर नहीं लगी है। और मौसम भी काफ़ी अच्छा ठंडा है, तो मुझे ठंड नहीं लगती। मैं जब भी काम करती रहती हूँ ना तो मैं स्वेटर्स वगैरह नहीं पहनती, क्योंकि जब चलते फिरते रहो ना तो उतनी ज़्यादा ठंड नहीं लगती है। और बस ये मशीन को मैं अंदर से धुली थी और मेरी नज़र पड़ी ना कि ये पीछे साइड से काफ़ी ज़्यादा गंदी है, मतलब इसमें ना डस्ट लग गई थी। वैसे साफ़ करती रहती हूँ मैं ऐसे ही कपड़े से, मतलब गीला कपड़ा करके मैं पोंछ देती हूँ तो अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो वही थोड़ी बहुत इसमें अभी डस्ट लग गई थी, जिसको मैंने साथ के साथ अभी साफ़ कर दिया है। और ऐसी कोई चीज़ जब दिखती है ना घर पे जिसमें थोड़ी सी धूल लगी होती है या फिर लगता है कि इसको साफ़ करना चाहिए, तो हमें उसी टाइम पे वो काम कर लेना चाहिए। नहीं तो फिर वो क्या होता है ना कि फिर वो कल का कल फिर कल आता ही नहीं है, फिर बहुत देर हो जाती है जब आता है तो काफ़ी ज़्यादा फिर गंदगी इकट्ठी हो जाती है। तो जब भी नज़र पड़े किसी चीज़ में उसको तुरंत से ही साफ़ कर लो, इससे घर साफ़ सुथरा रहेगा। तो बस सबसे लास्ट में अभी इस टाइम पे मैं पोछा लगा रही हूँ। इसके पहले मैंने ना वॉश बेसिन को भी साफ़ कर लिया है। वॉश बेसिन हर दूसरे तीसरे दिन ही जो है धुलने के लायक हो जाता है, गंदा हो जाता है। तो मैंने यहाँ का मिरर भी साफ़ किया और फिर वॉश बेसिन को भी साफ़ कर दिया है। सबसे लास्ट में बारी आती है पोछा लगाने की, और पोछा लगाने के बाद फाइनली मेरा छोटा सा घर जो है ना वो साफ़ सुथरा हो गया है। तो देख सकते हैं आप, पूरा घर जो है क्लीन कर दिया है मैंने। और ये मेरा रोज़ का ही रूटीन है, मतलब हर दिन सुबह में ऐसे ही घर फैला हुआ होता था, होता है, और फिर मैं उसको अरेंज कर देती हूँ सारी चीज़ें जो जहाँ की है वो वहीं वहाँ पर। तो ये आप देख ही सकते हैं पहले क्या हाल था और अभी क्या हाल है। तो यहाँ पर सारे कपड़े सूख रहे हैं और जितना सामान जो जहाँ था वो वहीं मैंने रखा हुआ है। तो वही है ना, घर छोटा हो या बड़ा, बस साफ़ सुथरा होना चाहिए, वो ज़्यादा मायने रखता है। ज़रूरी नहीं कि आपका घर बहुत बड़ा हो, बहुत सारी चीज़ें, बहुत महंगी चीज़ें हों, आप कितना भी कुछ भी रख लो, लेकिन अगर वो चीज़ें साफ़ सुथरी नहीं रहेंगी ना तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। तो मेरा तो यही होता है कि घर में भले ही चीज़ें कम रखो, भले ही आपका घर छोटा ही क्यों ना हो, कैसा भी हो, लेकिन उसको साफ़ रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरी भी पूरी कोशिश रहती है कि मैं अपने घर को क्लीन करके ही रखूँ, अरेंज करके रखी हूँ सारी चीज़ें ताकि देखने में अच्छा लगे, खुद को भी अच्छा लगे। और अपने आप को जो चीज़ें अच्छी लगती है ना वो समझ लीजिए सबको अच्छी लगती है। तो अपने तरीके से, अपने हिसाब से अपने घर को ऑर्गेनाइज़ करके रखना चाहिए जितना हो सके। मैं भी ऐसे ही करके रखी हूँ। पूरा घर लगभग मेरा सेट हो चुका है, सारी चीज़ें साफ़ सुथरी हो गई हैं। और ये देख सकते हैं आप किचन भी, यहाँ पर ना ये बर्तन रखे हुए हैं जो अभी नाश्ते वाले बर्तन थे, मैंने धुले हैं, तो यही बर्तन हैं, इनको मैं सेट करूँगी। और इधर ये कढ़ाई रखी हुई है जिसमें मैं पूरियाँ फ्राई की थी। नीचे में रखा हुआ है ये दही, दही नहीं सॉरी मलाई, जो जिसका मैं मक्खन निकालती हूँ, उसको मैं बाहर निकाल के रखी हूँ। तो चलिए अब हो गया है टाइम दोपहर का और यहाँ पर अन्या मेरी खोल रही थी मिठाई। ये सोन केक है, अन्या के पापा लेकर के आए थे तो वही एक्साइटेड होकर के वो खोल रही थी। और बस अभी दोपहर का टाइम हो गया है, मैं ना यहाँ पर रोटियाँ बना रही थी, तभी अन्या यहाँ पर ये पैकेट खोल रही थी। तो चलिए फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है और आज के छोटे से व्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आई होप आप सभी को पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.